आइए इस वीडियो में जानते हैं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम के बारे में जो बहुत सारे लर्नर्स फेस करते हैं। मैंने बहुत सारे लर्नर्स को इस प्रॉब्लम को फेस करते हुए देखा है। प्रॉब्लम का नाम है subject verb agreement. अब कई बार एक सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है, जब उसके हिसाब से वर्ब नहीं लगाया जाता तो हम लोग कहते हैं कि भाई subject verb agreement की प्रॉब्लम है, यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब अग्री नहीं कर रहे हैं। प्रॉब्लम्स क्या हैं वो भी देखेंगे, कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस के साथ ये भी देखेंगे कि कैसे आपको उस प्रॉब्लम का समाधान मिल सके, सोल्यूशन मिल सके। आइए पहला सेंटेंस देखते हैं। ही हैव थ्री कार्स। कई लोगों को मैंने ऐसे बोलते देखा है। अब यहाँ पे सब्जेक्ट है ही। अब ही जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर है। First person, second person, third person, simply ये चीज होती है। फर्स्ट पर्सन जब एक ही इंसान हो, केवल मैं हूं, तो फर्स्ट पर्सन आई हो गया। फर्स्ट पर्सन प्लूरल क्या होगा, जब हम सब हैं, वी हैं, तो फर्स्ट पर्सन प्लूरल हो गया। तो आई हो गया फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, वी हो गया फर्स्ट पर्सन प्लूरल। यू दो लोग हो गए, मैं हो गया और कोई दूसरा हो गया, तो ये सेकंड पर्सन हो गया। यू ही हम सेकंड पर्सन प्लूरल और सिंगुलर के लिए भी यूज करते हैं। ही, शी, इट, आप सोचिए दो लोग हैं, वो बात कर रहे हैं किसी तीसरे इंसान के बारे में, तो हम ही शी कह के बात करेंगे, वो कल कहाँ गया था, वो कल कहाँ गई थी। तो ही, शी, इट, दे, ये सब थर्ड पर्सन है। दे थर्ड पर्सन प्लूरल है, he she it third person singular है। तो ही है थर्ड पर्सन सिंगुलर और इसके साथ हम अगर हैव का इस्तेमाल करेंगे तो यहां पे गड़बड़ी हो जाएगी। यहां आपको लिखना है ही हैज। तो थर्ड पर्सन के साथ हम लोग इसको कहते हैं सिंगुलर वर्ब। तो आप ये देखिए कि ही, शी, इट जहां पे आएगा वहां पे लगेगा हैज या सिंगुलर वर्ब। अब ही हैज थ्री कार्स, ये सही है। अगर यहां पे होता आई तो मैं कहता I have three cars. You होता तो भी मैं कहता you have three cars. We होता तो भी मैं कहता we have three cars. They होता तो भी मैं कहता दे हैव थ्री कार्स। तो अगर आई, यू, वी, दे ये सब होते तो हम कहते हैव। ही, शी, इट के लिए हम कहेंगे हैज। किसी इंसान का नाम भी लिखा है, अगर यहाँ पे हम किसी की बात कर रहे हैं, फॉर इंस्टेंस सचिन की बात कर रहे हैं, सचिन हैज थ्री कार्स, हम किसी का नाम बोल रहे हैं, सिंगुलर है, हम बोलेंगे सचिन हैज थ्री कार्स। तो ये तो हो गया हैव और हैज के लिए। अब हम मान लीजिए सेंटेंस देखते हैं, Sachin Anjali lives in Mumbai. कई बार लोग सोचते हैं कि यार सिंगुलर तो हैं ये लोग, सचिन भी एक इंसान है, अंजलि भी एक इंसान है, लिव्स इन मुंबई हो गया।
लेकिन हम इन दोनों को कंबाइंड इन कंबाइंड एंटिटी की बात कर रहे हैं। ये दोनों मिला के हम कह रहे हैं सचिन एंड अंजलि, ये दोनों लोग यहाँ रहते हैं, रहते हैं। आप बात भी सुनिए कैसे हो रही है। सचिन और अंजलि मुंबई में रहते हैं, हम प्लूरलिटी में बात कर रहे हैं, रहते हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं सचिन और अंजलि मुंबई में रहता है, कैसे साउंड करेगा, रहता है बोलेंगे, वर्ब agreement नहीं आ रहा है। तो सचिन और अंजलि रहते हैं, ये प्लूरल वर्ब लगेगा। अब प्लूरल वर्ब जब हम एस हटा देंगे तो वो प्लूरल वर्ब है, एस लगाएंगे तो सिंगुलर वर्ब है। सिंगुलर के साथ अगर केवल सचिन होता तो हम कहते सचिन लिव्स इन मुंबई, केवल अंजलि होती तो भी हम कहते अंजलि लिव्स इन मुंबई, तब यहां पे लिव्स आता। लेकिन क्योंकि अभी यहां पे दोनों लोग रह रहे हैं तो ये आएगा live, Sachin and Anjali live in Mumbai. ठीक, वैसे ही देखिए अगर आई होता, I live, you live, we live, तो मैं एक बार लिख भी देता हूं यहां पे, इन सब के साथ आई, इन सब के साथ लगता लिव, और प्लूरल अगर है एंटिटी कोई उसके साथ भी लगता इफ, इनकी बात होगी अगर तो लगेगा लिव्स। तो ये जो एस वाला प्लूरल है, देखिए यहां भी एस वाला वर्ब लगा था, यहां भी एस वाला वर्ब लगा है, यहां हैज लगा था, यहां तो ही शी इट और कोई भी सिंगुलर नाउन है उसके साथ हम लिव्स लगाएंगे, आई यू वी दे के साथ हम लगाएंगे लिव। तो ये बात हो गई इन दो सेंटेंसेस की। तीसरा सेंटेंस देखते हैं, ये एक बहुत कॉमन मिस्टेक है, everyone are present today. अब कई बार लगता है एवरी वन की बात हो रही है तो प्लूरल लोग हैं, सब लोग प्रेजेंट हैं। अगर आप हिंदी में देखेंगे तो यही कहा जाएगा आज सब लोग प्रेजेंट हैं, प्लूरल लग रहा है। लेकिन इंग्लिश में एवरी वन ये एक सिंगुलर प्रोनाउन है, तो everyone is present today. अब इसको समझने का केवल तरीका एक यही है कि हम बात तो कर रहे हैं सबकी, लेकिन हम इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं। एवरी वन, हर इंसान है, तो एवरी वन, एवरीबडी, एवरीथिंग, ये सारे सिंगुलर प्रोनाउन होते हैं। आप मेरा प्रोनाउन का वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें मैंने इसकी बात भी करी है। तो ये सारे सिंगुलर प्रोनाउंस हैं, उनके साथ सिंगुलर वर्ब लगेगा इज, ना कि आर। तो everyone is present today. तो कई बार ये जो हम इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं वो बात सही इसलिए नहीं बैठती क्योंकि हर लैंग्वेज का स्ट्रक्चर और सिंटेक्स डिफरेंट होता है। तो हम हमेशा ट्रांसलेशन पे अगर रिलाई करेंगे तो बात सही बनेगी नहीं। तो बेटर है कि लैंग्वेज को उसी के तरीके से सीखा जाए, ना कि ट्रांसलेशन में, क्योंकि कई बार हम ट्रांसलेट करते हुए चीज़ों में फंस जाते हैं। तो यहाँ पे ट्रांसलेशन वाला मामला नहीं चलेगा, क्योंकि अगर हम कहेंगे आज सब लोग प्रेजेंट हैं आज, लेकिन अगर हम ये कहें आज हर इंसान प्रेजेंट है, तो ये हर इंसान की बात हो रही है, एवरी वन इज, हम बात सबकी कई लोगों की कर रहे हैं, लेकिन हम इंडिविजुअली कह रहे हैं कि हर इंसान, एक एक बंदा आज आया है, एक एक बंदा आया है, तो every one is present today, तो यहाँ पे लगेगा इज। ये एक सिंगुलर प्रोनाउन है। ये सेंटेंस देखते हैं, many people loves to play cricket. Simple है, प्लूरल है, तो लव्स नहीं लगेगा, लव लगेगा। Many people love to play cricket, many people like to play cricket. तो ये सारे जो हैं, I love, you love, we love, they love, but he loves, she loves, it loves, Sachin loves to play cricket, सब जानते हैं भाई Sachin loves to play cricket तो है ही। लास्ट सेंटेंस देखते हैं, there is five apples in the basket. अब यहाँ पे देर हमारा सब्जेक्ट नहीं है ऑब्वियसली, हमारा सब्जेक्ट यहाँ पे वर्ब के बाद आ रहा है, ये है सब्जेक्ट, फाइव एप्पल्स हैं तो प्लूरल हैं ये, तो there are five apples in the basket. तो बहुत ज़रूरी है कि हम सब्जेक्ट के साथ वर्ब को अग्री कराएँ सेंटेंस में। ये सबसे बेसिक grammar रूल है, यहीं से grammar की स्टार्टिंग है। आप ये समझ लीजिए कि ये यही बताता है हमें कि क्या स्ट्रक्चर है। और मेनली लोग सिंगुलर और प्लूरल में ही कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो ये भी सिंगुलर है और ही she it भी सिंगुलर है मोस्टली, ही शी तो सिंगुलर है ही, हम इट कई बार। तो अब आप ये देखिए कि ये सिंगुलर होने के बावजूद प्लूरल नाउन, प्लूरल वर्ब लेते हैं, और ये सिंगुलर होने के बावजूद ऑब्वियसली सिंगुलर वर्ब लेते हैं। तो ही लाइक्स लेकिन आई लाइक, शी लाइक्स लेकिन you like. तो मेन कंफ्यूजन यहाँ आता है। तो आप ये जान के रखिए कि आई यू को थोड़ा डिफरेंटली ट्रीट करना है आपको जब आप वर्ब लगाएँ। तो इनमें वही वर्ब लगेगा जो वी और दे के साथ लगता है, जो कि प्लूरल वर्ब है। तो ये आप इतना याद रख लेंगे तो आप थोड़ा सा ईजी रहेंगे subject verb agreement में। थोड़ा टॉपिक अगर बिगनर लेवल पे हैं आप तो शायद थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, आपको कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में लिखिए। I will be more than happy to resolve any of your confusion there. कुछ भी बताइए, और इसके अलावा कोई कमेंट हो आपका, कुछ आपको वीडियो कैसा लगा वो भी बताइए। I hope it helps. Take care.